Hello friends, welcome to my YouTube channel unique English learning में। अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इंप्रूव करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में बताऊंगा मूवीज़ का सबटाइटल यूज़ करके आप अपनी इंग्लिश को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। ये एक बहुत ही यूनिक तरीका है अपनी इंग्लिश को इंप्रूव करने का। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं इसके पहले सेंटेंस से। यहाँ वो कहती है उससे, तुम उससे जब से क्यों नहीं मिली, तुम उससे जब से क्यों नहीं मिली। Why haven't you met him since then? Why haven't you met him since then? तुम उससे जब से क्यों नहीं मिली। वो कहती है क्यों, क्या वह शहर में नहीं रहता? Why doesn't he live in the city? Why doesn't he live in the city? क्यों, क्या वह शहर में नहीं रहता? वो कहती है वास्तव में वह इस देश में नहीं रहता। वास्तव में वह इस देश में नहीं रहता। Actually he doesn't live in this country. Actually he doesn't live in this country. वो पूछती है फिर वह कहाँ रहता है? Then where does he live? Then where does he live? फिर वह कहाँ रहता है? तो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छे सेंटेंस है ये, आप अपनी डेली लाइफ में इनको यूज़ करके अपनी इंग्लिश को काफ़ी इंप्रूव कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छे सेंटेंस है यहाँ पे। वो कहती है फिर वह कहाँ रहता है? Then where does he live? Then where does he live? फिर वह कहाँ रहता है? वो कहती है इस वक्त वह ऑस्ट्रेलिया में रहता है। Right now he lives in Australia. Right now he lives in Australia. इस वक्त वह ऑस्ट्रेलिया में रहता है। वो पूछती है क्या तुम कभी वहाँ गई हो? क्या तुम कभी वहाँ गई हो? Have you ever been there? Have you ever been there? क्या तुम कभी वहाँ गई हो? तो जैसे कि फ्रेंड्स ऐसा होता है ना, हम भी कभी किसी से पूछते हैं क्या तुम वहाँ पर कभी गए हो, तो हम इस तरीके से बोल सकते हैं have you ever been there. वो कहती है हाँ, मैं वहाँ 2 दिन पहले गई थी। Yes I went there 2 days ago. I went there 2 days ago. हाँ, वहाँ मैं 2 दिन पहले गई थी। यहाँ पे वो पूछता है उससे, तुमने मुझे नहीं बताया तुम यहाँ क्यों आई थी? तुमने मुझे नहीं बताया तुम यहाँ क्यों आई थी? You didn't tell me why you came here. You didn't tell me why you came here. तुमने मुझे नहीं बताया तुम यहाँ क्यों आई थी। तो फ्रेंड्स ये भी काफ़ी अच्छा सेंटेंस है। ऐसा होता है जैसे हमारे पीछे कोई आ जाता है, हमें पता नहीं होता, हम उनसे पूछते हैं कि तुमने मुझे नहीं बताया कि तुम यहाँ क्यों आए थे। तो हम इस तरीके से बोल सकते हैं you didn't tell me why you came here. वो कहती है शुरू में तो मुझे लगा तुम मुझसे बात नहीं करोगे। शुरू में तो मुझे लगा तुम मुझसे बात नहीं करोगे। At first I thought you would not talk to me. At first I thought you would not talk to me. शुरू में तो मुझे लगा तुम मुझसे बात नहीं करोगे। वो कहती है क्या मैं तुमसे कुछ पूछ सकती हूँ? क्या मैं तुमसे कुछ पूछ सकती हूँ? May I ask you something? तो फ्रेंड्स ये भी काफ़ी अच्छा सेंटेंस है। जैसे कि कभी कभी ऐसा होता है ना, हम किसी से पूछते हैं कि क्या मैं तुमसे कुछ पूछ सकता हूँ या पूछ सकती हूँ, तो हम इस तरीके से बोल सकते हैं may I ask you something. May I ask you something.
वो कहता है तुम क्या पूछना चाहती हो? तुम क्या पूछना चाहती हो? What do you want to ask? What do you want to ask? तुम क्या पूछना चाहती हो? वो कहती है तुम परेशान दिखते हो, क्या सब कुछ ठीक है? You look worried, is everything okay? You look worried, is everything okay? तुम परेशान दिखते हो, क्या सब कुछ ठीक है? वो उससे कहती है क्या वह जानता है मैं यहाँ हूँ? क्या वह जानता है मैं यहाँ हूँ? Does he know I am here? Does he know I am here? वो पूछता है क्या मैं जान सकता हूँ तुम यहाँ क्यों हो? क्या मैं जान सकता हूँ तुम यहाँ क्यों हो? May I know why you are here? May I know why you are here? क्या मैं जान सकता हूँ तुम यहाँ क्यों हो? वो कहती है मैं तुम्हें बताना चाहती थी कि मुझे जॉब मिल गई है। I wanted to tell you that I got that job. I wanted to tell you that I got that job. मैं तुम्हें बताना चाहती थी मुझे जॉब मिल गई है। वो कहता है मैं जानता था तुम्हें वह जॉब मिल जाएगी। मैं जानता था तुम्हें वो जॉब मिल जाएगी। I knew that you would get this job. I knew that you would get this job. मैं जानता था तुम्हें वो जॉब मिल जाएगी। वो कहता है मुझसे ऊंची आवाज़ में बात मत करो। मुझसे ऊंची आवाज़ में बात मत करो। एक्चुअली कोई बात हो जाती है तो वो बोलते हैं, वो कहता है मुझसे ऊंची आवाज़ में बात मत करो। Don't talk to me at the top of voice. Don't talk to me at the top of voice. तो फ्रेंड्स ये भी काफ़ी अच्छा सेंटेंस है। ऐसा होता है ना कभी कभी हम ऐसा बोल देते हैं, कोई हमसे ऊंची आवाज़ में बात करता है कि मुझसे ऊंची आवाज़ में बात मत करो, तो हम इस तरीके से बोल सकते हैं don't talk to me at the top of voice. वो कहती है मेरा इसमें कोई हाथ नहीं है। I have no involvement on this. I have no involvement on this. यहाँ पे दिस की जगह रिस हो गया है, सॉरी। मेरा इसमें कोई हाथ नहीं है। I have no involvement on this. वो कहता है क्या तुम मुझ पर एक एहसान करोगे? क्या तुम मुझ पर एक एहसान करोगे? Will you do me a favour? Will you do me a favour? क्या तुम मुझ पर एक एहसान करोगे? प्लीज़ मेरी तरफ से माफ़ी मांग लेना। प्लीज़ मेरी तरफ से माफ़ी मांग लेना। Please apologise on my behalf. Please apologise on my behalf. तो अपोलोजाइज वहाँ यूज़ करते हैं माफ़ी मांगने के लिए किसी से। वो कहती है मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। This is what I expected from you. This is what I expected from you. मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। एक्सपेक्टेड मतलब किसी से उम्मीद करना। इसे ख़त्म करने के लिए तुम्हारे पास 10 घंटे हैं। वो कहती है तो इसे ख़त्म करने के लिए तुम्हारे पास 10 घंटे हैं। You have only 10 hours to finish this. You have only 10 hours to finish this. तुम क्या साबित करना चाहते हो? वो कहता है तुम क्या साबित करना चाहते हो? What do you want to prove? What do you want to prove? तो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा सेंटेंस है ये भी। वो कहता है गलती तुम्हारी थी मेरी नहीं। गलती तुम्हारी थी मेरी नहीं। The fault was your not mine. The fault was your not mine. गलती तुम्हारी थी मेरी नहीं। तो फ्रेंड्स कभी कभी ऐसे हो जाता है ना, आपस में लड़ाई हो जाती है, कोई बात हो जाती है, हम कहते हैं गलती तेरी थी या गलती तुम्हारी थी मेरी नहीं। तो हम इस तरीके से बोल सकते हैं the fault was your not mine. वो कहता है तुम वहाँ कितने बजे तक पहुँच जाओगे? By what time will you reach there? By what time will you reach there? तुम वहाँ कितने बजे तक पहुँच जाओगे?
तो वो उस लड़की से कहता है तुम मेरे लिए सब कुछ हो, you mean the world to me, you mean the world to me, तुम मेरे लिए सब कुछ हो। तो अब ऐसा होता है ना फ्रेंड, जैसे हम कभी से किसी से बोलते हैं कि तुम ही मेरे लिए सब कुछ हो, तो हम इस तरीके से कह सकते हैं you mean the world to me. वो कहता है मेरा मोबाइल चार्जिंग पर लगा दो, please put my mobile on charge, please put my mobile on charge, मेरा मोबाइल चार्जिंग पर लगा दो। तो फ्रेंड्स ये भी काफ़ी अच्छा सेंटेंस है। वो कहते हैं तुम इससे बाहर रहो तो अच्छा है, you better stay out of it, you better stay out of it, तुम इससे बाहर रहो तो अच्छा है। वो कहता है इसमें डरने की क्या बात है, इसमें डरने की क्या बात है। अब ऐसा होता है ना फ्रेंड्स, जैसे कभी हम कोई काम करने वाले तो हम डरते हैं, डर लगता है, तो हम कहते हैं ना इसमें डरने की क्या बात है। तो हम इस तरीके से कह सकते हैं what is the scary thing in it, what is the scary thing in it, इसमें डरने की क्या बात है। मुझे तुम ऐसी ही पसंद हो, I like you as you are, I like you as you are, मुझे तुम ऐसी ही पसंद हो। तो काफ़ी अच्छे सेंटेंसेस के अंदर फ्रेंड्स जो आपके इंग्लिश को इंप्रूव करने में काफ़ी हेल्प कर सकते हैं और एक ये इंग्लिश को सीखने का बहुत ही अच्छा तरीका है। तो आप ऐसी प्रैक्टिस करते रहिएगा। और आज की इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप अपने चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।